स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Study Wave पे। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं इम्पोर्टेंस GK 2022 का पार्ट 4। तो दोस्तों वीडियो शुरुआत करने से पहले जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक खरीफ फसल है, तो इसमें से सही आंसर इसका होगा सी चावल। जी हाँ दोस्तों, चावल जो है एक खरीफ फसल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नकदी फसल में सम्मिलित नहीं है, इनमें से कौन सा नकदी फसल में सम्मिलित नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा बी गेहूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मध्य से गुजरने वाली काल्पनिक रेखा कौन सी है? इसका सही आंसर होगा ए कर्क रेखा। जी हाँ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र अवस्थित है, इसका सही आंसर है बी नागपुर में। जी हाँ दोस्तों, किसे शेरे पंजाब कहा जाता है? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर होगा ए लाला लाजपत राय। जी हाँ, इन्हें शेरे पंजाब कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्मोन शब्द का नामांकन किसने किया था? इसका सही आंसर होगा सी वेलिस एंड स्टार्लिंग ने हार्मोन शब्द का नामांकन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीडियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इसका सही आंसर है बी भूमि का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों को नाम देने वाली विज्ञान कहलाता है, तो इसका सही आंसर होगा बी वर्गिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरी क्लोरी की मापन इकाई है, तो इसका सही आंसर होगा ए उष्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा सी दामोदर नदी। जी हाँ दोस्तों, दामोदर नदी को बंगाल का शोक बोला जाता है, जैसे कि बिहार का शोक कोसी नदी को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? इसका सही आंसर है सुंदरवन डेल्टा, बी होगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर होगा बी सुंदरवन डेल्टा। जी हाँ दोस्तों, जो गंगा द्वारा बनाई जाती है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे छोटी महाद्वीप है, विश्व का सबसे छोटी महाद्वीप कौन सी है इसमें से? तो इसका सही आंसर है सी ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप।
ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा है इसमें से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झुकी हुई मीनार किस देश में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा सी, इटली। जी हाँ दोस्तों, इटली में झुकी हुई मीनार जो है स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है, इनमें से कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा सहारा। जी हाँ दोस्तों, सहारा जो है सबसे बड़ा मरुस्थल है, या जो थार है या जो भारत में है, भारत में जो रेगिस्तान है वो उसको थार बोला जाता है, लेकिन सबसे बड़ा, विश्व में सबसे बड़ा जो है सहारा रेगिस्तान है। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? इसका सही आंसर होगा सी, होमो सेपियंस। जी हाँ दोस्तों, इसका साइंटिस्ट नेम जो है होमो सेपियंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है? इसका सही आंसर है वांगहो। जी हाँ दोस्तों, इसका डी सही आंसर होगा। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा सी, कोसी नदी को। जी हाँ दोस्तों, कोसी नदी में काफ़ी बाढ़ आ जाती है और ये बाढ़ हर साल आती है, जिसकी वजह से काफ़ी फसलों को नुकसान हो जाता है और जिससे किसान जो है वहाँ का तरक्की नहीं कर पा रहे हैं बिहार के, तो ये इसीलिए इसे शोक बोला जाता है बिहार का, कोसी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? इसका सही आंसर है बी, रदरफोर्ड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में सबसे बड़ी, सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? इसका सही आंसर होगा सी, यकृत। जी हाँ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल कौन सा है? इसका सही आंसर होगा सी। जी हाँ दोस्तों, क्षेत्रफल के अनुसार से अगर सबसे बड़ा राज्य देखा जाए तो वो राजस्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचआईवी वायरस के कारण कौन सा रोग होता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों डी, एड्स। जी हाँ दोस्तों, एचआईवी वायरस से बहुत भयानक रोग होती है जिसका नाम है एड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, तो इसका सही आंसर होगा इंडोनेशिया। जी हाँ दोस्तों, इंडोनेशिया देश जो है वो द्वीपों का समूह है और विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा में उतरने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन था? तो इसका सही आंसर होगा बी, नीम, नील आर्मस्ट्रॉन्ग। और इसमें एक राकेश शर्मा है, वो भारत के हैं, लेकिन वो पहले व्यक्ति नहीं थे। पहले व्यक्ति जो थे नीम, नील आर्मस्ट्रॉन्ग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काली मिट्टी किस फसल के खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी है? इसका सही आंसर होगा डी, कपास। जी हाँ दोस्तों, कपास के लिए काली मिट्टी चाहिए जो कि काफ़ी उपजाऊ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे संपत्ति वाला राज्य कौन सा, कौन है? तो इसका सही आंसर होगा बी, महाराष्ट्र। जी हाँ दोस्तों, जिसे माया नगरी भी बोला जाता है, वो बम्बई में ही है, महाराष्ट्र में ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिताली राज किस खेल से संबंधित है? तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। मिताली राज जो भारतीय क्रिकेट टीम कैप्टन भी थे, महिला क्रिकेट टीम के, तो ये क्रिकेट से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक मिश्र धातु है? तो इसका सही आंसर होगा बी, स्टील। जी हाँ दोस्तों, स्टील एक मिश्र धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर वर्ग की खोज किसने की थी? इसका सही आंसर होगा बी, लैंडस्टीनर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तितली किसकी रचना है? तो इसका सही आंसर होगा ए, जयशंकर प्रसाद की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो इसका सही आंसर होगा सी, सुभाष चंद्र बोस। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, अक्सर रिपीटेड होता है ये क्वेश्चन कॉमन एग्जाम में। अगर आप किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन मोस्टली रिपीट हो ही जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोलेट एक्ट किस वर्ष में पारित हुआ था? तो इसका सही आंसर है 1919 में। जी हाँ दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में तिलियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो इसका सही आंसर होगा सी, 24। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग कांड कब हुआ था? इसका जो आंसर है 13 अप्रैल 1919 को ये जलियांवाला हत्याकांड हुआ था। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे निहत्थे किसानों जो कि अपना बैसाखी का त्योहार मना रहे थे और वहाँ पे जनरल डायर ने गोली चलवा दी थी और सैकड़ों निहत्थे सिख और किसान मारे गए थे दोस्तों। इसे नाम दिया गया जलियांवाला बाग कांड, जो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गान को गाने की अधिकतम कितना समय लगता है? जिसका सही आंसर होगा डी, बावन सेकेंड। जी हाँ दोस्तों, जनगण मन को गाने में अप्रोक्स जो सबसे ज़्यादा समय, अधिकतम समय इसका बावन सेकंड तय किया गया है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ए, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है दोस्तों। किस भा, किस भारतीय राज्य में को मसालों की बगीचा कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा केरल। जी हाँ दोस्तों, सही आंसर होगा केरल। केरल को मसालों का बगीचा बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो की स्थापना कब की गई थी? इसका सही आंसर है सी, यानी कि 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना हुई थी। ये हमारा स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों, इसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगना एक है, तो इसमें से क्या है? तो सही आंसर होगा बी, रासायनिक क्रिया है लोहे में जंग लगना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट किस से का बना होता है? किसका बना होता है? तो इसका सही आंसर होगा बी, टंगस्टन का बना होता है। जो विद्युत बल्ब एक फिलामेंट बीच में दिखाई देता है दोस्तों, वो टंगस्टन का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसआई में बल का मात्रक क्या है? तो इसका सही आंसर होगा बी, न्यूटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है इनमें से? तो इसका सही आंसर है बी, वीणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तांबा किसके द्वारा शुद्ध होता है? तो इसका सही आंसर है विद्युत विद्युत अपघटन के से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? इसका सही आंसर होगा सी, स्टेपिस, सबसे छोटी हड्डी होती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ए, इरेस्टोथनीज को। इरेस्टोथनीज को भूगोल का जनक कहा जाता है दोस्तों। इसका सही आंसर ए है। वायुयान से उड़ान भरने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन है? तो इसका सही आंसर होगा राइट ब्रदर्स। जी हाँ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का प्राचीनतम धर्म जो अस्तित्व में है, तो इसका सही आंसर होगा सी, सनातन धर्म। जी हाँ दोस्तों, आदिकाल से चलता आ रहा है सनातन धर्म, सबसे प्राचीन धर्म माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का प्रथम नगर जिस पर परमाणु बम गिराया गया था, तो इसका सही आंसर होगा सी, हिरोशिमा पर। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान हिरोशिमा और नागासाकी पे परमाणु बम गिराया था, लेकिन हिरोशिमा पे पहले गिराया था पर नागासाकी पे बाद में गिराया था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा सी, महाभारत। जी हाँ दोस्तों, महाभारत जो है विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पे है? इसका सही आंसर होगा गोरखपुर में। सी इसका सही आंसर है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का उच्चतम पर्वत चोटी कौन सी है? तो इसका सही आंसर है माउंट एवरेस्ट। विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी जो है माउंट एवरेस्ट है और ये माउंट एवरेस्ट का हिस्सा जो है नेपाल में पड़ता है दोस्तों। अगर सबसे भारत में अगर देखा जाए तो कंचनजंगा भारत में पड़ती है, लेकिन माउंट एवरेस्ट जो है नेपाल के हिस्से में पड़ती है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2022 का पार्ट 4। नेक्स्ट वीडियो लेके हम बहुत जल्दी ही हाजिर होते हैं दोस्तों। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे दोस्तों। आपके सब्सक्राइब करने से और लाइक करने से हमें वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है और हमें और वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करता है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।